सब्सक्राइब कीजिए free Hindi advice चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने के लिए। दुनिया के ज़्यादातर देशों के मुकाबले भारत में ट्रैफिक रूल के नियमों का पालन करने में लोग बहुत ही लापरवाह होते हैं। बड़े शहरों की स्थिति तो ठीक है, लेकिन छोटे शहरों, कस्बों और ग्रामीण क्षेत्रों में लोग बिल्कुल भी ट्रैफिक नियम का पालन नहीं करते हैं। वैसे तो ट्रैफिक रूल में कई नियम है, लेकिन इसमें एक सुरक्षा का जरूरी नियम है, ड्राइविंग करते समय ड्राइवर और सामने बैठे पैसेंजर यानी कि को ड्राइवर को सीट बेल्ट लगाने की अनिवार्यता। इस नियम में भी ड्राइवर तो सीट बेल्ट लगा भी लेते हैं, लेकिन सामने बैठे पैसेंजर शायद ही कभी सीट बेल्ट लगाते हैं और पीछे बैठने वाले पैसेंजर को तो सीट बेल्ट से कोई लेना देना नहीं होता। भारत में लोग ऐसा क्यों करते हैं, इसके बारे में एक कार कंपनी के द्वारा कराए गए सर्वे में भी कई कारण सामने आए हैं, जिनके बारे में हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। ट्रैफिक कानून क्या है? असल में भारत में ट्रैफिक रूल के कानून में विशेष रूप से पीछे बैठने वाले पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट लगाने की कोई कानूनी अनिवार्यता नहीं है। यह सिर्फ ड्राइवर के लिए कानूनी रूप से जरूरी है। इस कारण कई कुछ ऑटो या कार मेकर ही कारों में पीछे बैठने वाले पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट उपलब्ध कराते हैं और जिनमें सीट बेल्ट होते भी है तो अपनी लापरवाही के कारण पीछे बैठने वाले यात्री इसका उपयोग नहीं करते। सुरक्षा के लिए क्यों जरूरी है सीट बेल्ट पहनना? कारों में सीट बेल्ट बिना वजह के ही नहीं लगे होते हैं, बल्कि सुरक्षा की दृष्टि से ये बहुत उपयोगी है। ग्लोबल स्टडीज की रिपोर्ट बताती है कि सीट बेल्ट लगाने से एक्सीडेंट की अवस्था में घातक चोटों की संभावना 50 प्रतिशत तक कम हो जाती है और गंभीर दुर्घटना में मृत्यु की आशंका लगभग 40 प्रतिशत तक कम होती है। एक्सीडेंट की स्थिति में सीट बेल्ट ना पहनने वालों की तुलना में सीट बेल्ट का उपयोग करने वाले लोगों के वाहन से सुरक्षित बाहर निकलने की संभावना लगभग 35 गुना अधिक होती है। सर्वे में सीट बेल्ट न पहनने के बताए गए कारण। लोगों में जागरूकता का अभाव। सीट बेल्ट पहनने को लेकर लोगों में जागरूकता का अभाव होने के कारण ज़्यादातर लोग ये नहीं मानते कि किसी दुर्घटना के समय यदि वे सीट बेल्ट पहनते हैं तो उन्हें अधिक घातक चोट लगने की संभावना कम होती है और अधिक गंभीर दुर्घटना की स्थिति में उनकी जान भी बच सकती है। सर्वे में शामिल लगभग 35 प्रतिशत लोगों का ऐसा ही मानना था। भारत में युवाओं के विचार। ज़्यादातर युवा वर्ग वैसे भी किसी नियम कानून की परवाह नहीं करते। भारत के युवा भी इसका अपवाद नहीं है। सर्वे के अनुसार ज़्यादातर युवा सीट बेल्ट जैसी चीज़ों के प्रति बहुत लापरवाह होते हैं। कुछ उम्र दराज लोग जरूर हमेशा सीट बेल्ट का प्रयोग करते हैं, लेकिन युवा वर्ग में 80 प्रतिशत लोगों का कहना था कि वे कभी सीट बेल्ट का उपयोग नहीं करते और ऐसे युवा जोड़े जिनके बच्चे हैं उनमें पैंसठ प्रतिशत लोगों ने और अन्य पचास प्रतिशत युवा जोड़ों का कहना था कि वे कभी सीट बेल्ट नहीं पहनते। ये परिणाम बताते हैं कि भारत में सीट बेल्ट पहनने की जरूरत का लोगों की नज़र में क्या महत्व है। अपने कपड़ों को बचाने के लिए किसी घातक एक्सीडेंट के दौरान जान बचाने में उपयोगी सीट बेल्ट पहनने के महत्व को जानते हुए भी कई लोगों ने इसे न पहनने के कई कारण बताए। जी हाँ, सर्वे में लगभग 30 प्रतिशत लोगों ने कहा कि उनके कपड़ों को खराब होने से बचाने के लिए भी वे सीट बेल्ट नहीं पहनते। सीट बेल्ट ज्यादा उपयोग न किए जाने के कारण अधिकतर गंदे होते हैं, जिससे उनके कपड़े भी गंदे और खराब हो सकते हैं। साथ ही उनमें सिकुड़न आ जाती है, इस वजह से वे सीट बेल्ट नहीं पहनते।
लोग समझते हैं कि आप डरपोक हैं। आप हैरान मत होइए, इस सर्वे के परिणाम बताते हैं कि लगभग 45 प्रतिशत लोग ये समझते हैं कि सीट बेल्ट लगाने से लोग उन्हें डरपोक और कमज़ोर समझते हैं। उन्हें लगता है कि आपके मन में मरने का डर है, इसलिए सीट बेल्ट लगाने वालों को कई लोग मजाक उड़ाने वाली नज़र से देखते हैं और वे ऐसा करते भी हैं।
अगर आप इस वीडियो और हमारे चैनल के अन्य वीडियो में दी गई जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे website free Hindi advice dot com पर जरूर विजिट कीजिए, जिसमें वीडियो के साथ साथ टेक्स्ट में भी सब जानकारी उपलब्ध है। इसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए जो 100% फ्री है। Thank you.